कहानी की शुरुआत में हमें रिचर्ड नाम का एक लड़का दिखाया जाता है, जो अपने दोस्तों के साथ रग्बी का मैच खेल रहा था। वो मैच तो बहुत ही ज़्यादा जोरों शोरों से चल रहा होता है। तभी अचानक से रिचर्ड को उसका एक अपोनेंट धक्का मारकर गिरा देता है, जिसकी वजह से रिचर्ड को बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आ गया था। रिचर्ड तो बिना कुछ सोचे समझे उस लड़के को डायरेक्टली मारने के लिए चला जाता है। दूसरे लड़के की हालत बहुत ही ज़्यादा खराब हो चुकी थी। अब रिचर्ड मैच खत्म होने के बाद अपनी गर्लफ्रेंड के साथ एक कार में मौजूद था। रिचर्ड को बहुत ही ज़्यादा बुरा लग रहा था क्योंकि उसने हमेशा की तरह आज भी लड़ाई की। दरअसल रिचर्ड हमेशा गुस्से में रहता था, लेकिन उसकी गर्लफ्रेंड रिचर्ड को बहुत ही अच्छा फील कराती थी। और अब रिचर्ड बीती गई सारी बातों को भुलाकर अपनी गर्लफ्रेंड से प्यार करने लग जाता है। तभी अचानक रिचर्ड को अपनी बॉडी में कुछ चेंजेस दिखाई देते हैं। यहाँ रिचर्ड तो देखते ही देखते एक वेयरवॉल्फ में बदलने लगता है। उसकी पूरी बॉडी पर बाल आ चुके थे और नाखून काफ़ी बड़े हो जाते हैं। रिचर्ड को इस हालत में देखकर उसकी गर्लफ्रेंड वहाँ से भागने लगी थी। ये सारी चीज़ें रिचर्ड के साथ पहली बार हो रही थी। जब कुछ घंटों बाद रिचर्ड को होश आया, तब वो अपने घर में बैठा था। लेकिन उसे पता चलता है कि उसके मॉम एंड डैड मारे जा चुके हैं और सारा खून उसके हाथों पर लगा था, जिससे कि रिचर्ड समझ जाता है कि जाने अनजाने में उससे गलती हो गई और उसने अपने मॉम एंड डैड का कत्ल कर दिया। यहाँ रिचर्ड की गर्लफ्रेंड ने पुलिस को बुला लिया था, जो रिचर्ड को अरेस्ट करने के लिए लगातार ढूंढ रही थी। रिचर्ड के पास वहाँ से भागने के अलावा और कोई भी ऑप्शन नहीं होता, इसीलिए वो बहुत ही ज़्यादा निराश होकर पीछे के दरवाजे से जंगल में निकल जाता है। सिटी में चारों तरफ़ ये खबर फैल चुकी थी कि रिचर्ड एक मर्डरर है, इसीलिए रिचर्ड वापस अपने घर पर ना लौटते हुए कहीं दूर चला जाता है। रास्ते में कुछ गुंडे एक लड़की को परेशान कर रहे थे, इसीलिए रिचर्ड वापस से वेयरवुल्फ में बदल जाता है, जिसने देखते ही देखते उन बदमाश गुंडों को जान से मार दिया था। हालाँकि वो लड़की वहाँ से डर कर भाग जाती है। सब कुछ नॉर्मल होने के बाद रिचर्ड एक बार में आ जाता है, जहाँ पर उसे एक जॉन नाम का आदमी मिला था, जो खुद एक वेयरवुल्फ होता है। तब जाकर रिचर्ड को पता चला कि पूरी दुनिया में वही एक नहीं है, उसके जैसे और भी लोग मौजूद हैं। रिचर्ड को जॉन के ज़रिए ये पता चल गया था कि उसके मॉम एंड डैड जिनका मर्डर हो चुका था वो असली नहीं थे। उन्होंने तो रिचर्ड को गोद लिया था। इसके बाद जॉन रिचर्ड को एक छोटे से गाँव का एड्रेस देता है, जहाँ पर उसे अपने सारे सवालों का जवाब मिल जाएगा। जॉन तो बिना कुछ सोचे समझे वहाँ पर चला गया था। वो वहाँ के एक पब में जाता है। वहाँ के तो सारे लोग रिचर्ड को काफ़ी ज़्यादा घूर घूर कर देख रहे थे, लेकिन रिचर्ड को तो पहले ही नज़र में वहाँ की एक बार टेंडर पसंद आ गई थी, जिसका नाम एंजेला था। रिचर्ड एंजेला से बात ही कर रहा था, तभी वहाँ एक अनजान आदमी आकर रिचर्ड से बदतमीजी करना स्टार्ट कर देता है। हालाँकि रिचर्ड ने वहाँ पर उस आदमी को कुछ नहीं कहा, लेकिन बाहर आते ही रिचर्ड वेयरवुल्फ में कन्वर्ट हो जाता है और उस आदमी को डरा कर भगा देता है। कुछ ही देर बाद रिचर्ड को माइक नाम का एक आदमी मिल जाता है। माइक उससे कह रहा था कि शायद से तुम यहाँ नए लग रहे हो, तो तब तक के लिए तुम मेरे फार्म में काम कर सकते हो और वहीं पर रह सकते हो।
रिचर्ड को ये प्लान काफी अच्छा लगता है और उसने तो अगले दिन से माइक के फार्म में काम करना स्टार्ट भी कर दिया था। लेकिन अब कोनर नाम का एक आदमी रिचर्ड को पूछते हुए वहाँ पर आ गया था, क्योंकि बाद में रिचर्ड ने जिस आदमी को मारा था वो कोनर का ही साथी होता है। लेकिन माइक कोनर को बहुत पहले से जानता था, इसीलिए वो कोनर को यहाँ से चले जाने के लिए कहता है। कोनर को रिचर्ड के ऊपर बहुत ही ज्यादा गुस्सा आ रहा था, पर अभी के लिए फिलहाल वो यहाँ से चला जाता है। लेकिन अब एक डार्क रियलिटी रिवील हुई कि कोनर और उसके बाकी साथी भी वेयरवोल्फ हैं और वो सब कहीं न कहीं रिचर्ड के रिश्तेदार थे। एक दिन रिचर्ड अपने बाइक पे से रोड पर जाता रहता है, तभी उसे जंगलों में से किसी इंसान के चिल्लाने की आवाज सुनाई दी थी। रिचर्ड जब जंगल के अंदर जाता है तभी उसे एंजेला मिल गई थी, जो रिचर्ड को कुछ दिखाने के लिए जंगल के बीचों बीच चले जाती है। वो दोनों देखते हैं कि वहाँ पर बहुत सारे लोग मौजूद है जो कोनर के लिए काम किया करते थे, जिससे कि रिचर्ड को रियलाइज हो गया था कि कोनर भी एक वेयरवोल्फ है। अब माइक के घर पर आने के बाद माइक रिचर्ड से बताता है कि तुम मेरे रिश्तेदार हो, दरअसल कोनर और कोई नहीं बल्कि तुम्हारा फादर है जिसने तुम्हारी माँ को जान से मार दिया था। लेकिन इस बात को कोनर ने कभी एक्सेप्ट ही नहीं किया और एकदम से पागल हो गया। कोनर लगातार नॉर्मल लोगों को काट कर वेयरवोल्फ में कन्वर्ट करता जा रहा था, लेकिन कोनर जिस भी नॉर्मल इंसान को वेयरवोल्फ बनाता था वो बैड ब्लड वाले वेयरवोल्फ बनते थे। अच्छे ब्लड वाले वेयरवोल्फ तभी पैदा होते हैं जब उनके पेरेंट्स भी वेयरवोल्फ हों। इसीलिए अब कोनर एक ऐसी लड़की के साथ संबंध बनाने के लिए ढूंढ रहा है जो कि वेयरवोल्फ हो। रिचर्ड को पता चलता है कि एंजेला भी एक वेयरवोल्फ है, यानी कि कोनर एंजेला को ढूंढने के लिए जरूर आएगा। एंजेला को भी जब ये सारी बातें पता चलती हैं तब वो अपनी वजह से सारे लोगों को खतरे में नहीं डालना चाहती थी, इसीलिए उसने डिसाइड किया कि वो खुद कोनर के पास चली जाएगी। लेकिन यहाँ रिचर्ड एंजेला को बहुत ही ज्यादा पसंद करने लगा था और उससे प्यार भी करता था, इसीलिए वो ये कहता है कि वो एंजेला को एंड तक प्रोटेक्ट करेगा। रात होने पर रिचर्ड कोनर के यहाँ पर चला गया था बात करने के लिए, लेकिन अब कोनर के पास पूरा मौका था रिचर्ड को जान से मारने का, इसीलिए वो रिचर्ड से कहता है कि मैं तुम्हें आखिरी मौका दे रहा हूँ यहाँ से भागने का। और अब रिचर्ड जैसे ही जंगल में जाता है वो लगातार रिचर्ड के ऊपर हमला करने लग जाते हैं। लेकिन रिचर्ड भी कम नहीं था, वो भी अपनी वेयरवोल्फ की पावर का यूज करके कोनर के लोगों पर एक एक करके हमला करते रहता है। लेकिन यहाँ कोनर के लोगों की क्वांटिटी काफी बढ़ती ही जा रही थी, इसीलिए रिचर्ड को ना चाहते हुए भी एक बहुत ही बड़ी खाई से कूदना पड़ता है। हालांकि बहुत सारे पेड़ों पर गिरने के कारण वो बच गया था, लेकिन रिचर्ड तो बहुत ही बुरी तरीके से घायल हो चुका था। ताज्जुब की बात ये थी कि उस जगह पर जॉन भी मौजूद था जो रिचर्ड को उठकर लड़ाई करने के लिए कह रहा था। रिचर्ड हिम्मत करके थोड़ी दूर तक तो चलता है, लेकिन उसके बॉडी में जरा भी दम नहीं बचा था। कुछ देर बाद जब वो अपनी आंखें खोलता है तब माइक और एंजेला उसके सामने खड़े थे। एंजेला जो एक खुद वेयरवोल्फ थी वो रिचर्ड के पास जाकर उसके बॉडी को टच करने लग जाती है, जिससे कि रिचर्ड के बॉडी पर लगा हुआ सारा घाव एकदम से ठीक होने लग गया था। यानी कि एंजेला के पास सुपर नेचुरल पावर्स थी। और अब कुछ ही दिनों में रिचर्ड पूरी तरीके से नॉर्मल हो जाता है। साथ ही साथ एंजेला रिचर्ड की ट्रेनिंग में मदद कर रही थी ताकि वो कोनर और उसके लोगों को हरा सके। अब रिचर्ड माइक से डिस्कस करता है कि उसके पास आखिर क्या क्या मौजूद है। रिचर्ड ने देखा कि वहाँ पर बहुत सारे गोला बारूद और बॉम्ब्स रखे हुए थे।
इसीलिए कोनर के लोगों पर हमला करने के लिए रिचर्ड और माइक मिलकर एक प्लान बनाने लगते हैं। रिचर्ड ने तो अपने घर के बाहर जगह जगह पर डायनामाइट्स लगा दिए थे, जिससे कि कोनर के लोगों को मारा जा सके। कोनर के लोग घर पर आकर एंजेला के साथ बाकी लोगों को भी अपने साथ लेकर चले गए थे। रिचर्ड इस बात से बहुत ही ज़्यादा गुस्सा होता है, इसीलिए वो तुरंत अपना वेयरवुल्फ का रूप धारण करके जंगल के एकदम बीचों बीच कोनर के पास चले गया था। रिचर्ड तो बिना टाइम वेस्ट किए कोनर के लोगों पर हमला करने ही लग जाता है, जिससे कि वो एंजेला, माइक और बाकी सभी को छुड़ा सके। बहुत ही ज़्यादा लड़ाई करने के बाद रिचर्ड अपने जान पहचान के सभी को पिंजड़े में से बाहर निकालने में कामयाब हो जाता है। हालाँकि वो सब अपने घर पर आ गए थे, लेकिन कोनर के लोग भी उनका पीछा करते करते वहाँ पहुँच जाते हैं। और अब स्टार्ट हो रहा था रिचर्ड और माइक का बनाया गया प्लान। रिचर्ड ने जगह जगह पर बहुत सारे बॉम्ब और डायनामाइट लगाए थे, जिसकी वजह से कोनर के बहुत सारे लोग मारे जाते हैं। और अब यहाँ कोनर को एक बहुत ही बड़े स्टोर रूम में से रिचर्ड की आवाज़ें आ रही थी, इसीलिए वो अपने आदमियों के साथ रिचर्ड के पीछे स्टोर रूम में चला गया था। इसीलिए वो अपने आदमियों के साथ रिचर्ड के पीछे स्टोर रूम में चला गया था। लेकिन ये सारी चीज़ें रिचर्ड और माइक की एक चाल होती है। माइक ने तुरंत स्टोर रूम में रखे गए गोला बारूद पर फायर कर दिया था, जिससे कि देखते ही देखते वहाँ पर एक बहुत ही बड़ा ब्लास्ट होता है। उस धमाके में कोनर के सभी आदमी तो मारे गए थे, लेकिन कोनर कैसे भी सरवाइव कर जाता है। और अब वो बिना टाइम वेस्ट किए सीधा रिचर्ड के ऊपर आकर हमला करने लगा था। हालाँकि रिचर्ड बहुत ही ज़्यादा फुर्तीला था, लेकिन वो कोनर के सामने ज़्यादा नहीं टिक पाता। दोनों के बीच बहुत ही घमासान लड़ाई हो रही थी, पर एंड में रिचर्ड बहुत ही दिमाग लगाकर कोनर को हराने में कामयाब हो जाता है। कोनर तो एकदम वीक होकर अपने नॉर्मल रूप में आ गया था, पर तभी वहाँ जॉन आ जाता है, जिसने अब सारी सच्चाई बता दी थी। दरअसल वो जॉन ही था जो कोनर से बदला लेना चाहता था, लेकिन वो ये सारी चीज़ें अकेले नहीं कर सकता था, इसीलिए उसने रिचर्ड का यूज़ किया। रिचर्ड के पेरेंट्स को उसने नहीं, बल्कि जॉन ने ही मारा होता है, और जॉन ने ही रिचर्ड को उसी गाँव के बारे में बताया था जहाँ पर कोनर और बाकी सब रहा करते थे। और अब शायद से जॉन का पूरा प्लान एकदम से कामयाब हो चुका था, क्योंकि कोनर के पास अब लड़ने की बिल्कुल भी ताकत नहीं मौजूद होती। ये बातें सुनने के बाद रिचर्ड जॉन पर हमला करने के लिए जाता है, लेकिन जॉन ने रिचर्ड को बड़ी आसानी से हरा दिया था। हालाँकि कमज़ोर होने के बाद भी कोनर उसके ऊपर हमला करने चला गया था, पर अब जॉन अपनी पावर्स का यूज़ करके कोनर को जान से मार देता है। इस बात से रिचर्ड बहुत ही ज़्यादा गुस्सा हो चुका था, इसलिए रिचर्ड जॉन पर हमला करते हुए उसे खेत में ले आता है, जहाँ पर रिचर्ड ने जगह जगह पर डायनामाइट्स लगाए थे। ये सारी बातें जॉन को बिल्कुल भी पता नहीं होती, इसीलिए अब रिचर्ड जॉन को एक डायनामाइट के ऊपर फेंक देता है, जिसकी वजह से एक बहुत ही बड़ा धमाका हुआ और उसमें जॉन मारा जा चुका था। रिचर्ड ने अपने पेरेंट्स और कोनर का बदला ले लिया होता है, साथ ही साथ उसके कंधों पर से एक भार उतर गया था कि उसने अपने मॉम एंड डैड का मर्डर नहीं किया। अब अगले दिन रिचर्ड एंजेला के साथ वर्ल्ड टूर पर निकल गया था और इसी के साथ हमारी ये कहानी यहीं पर खत्म हो जाती है। सो व्यूअर्स, आपको ये स्टोरी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताना भूलना मत, और अगर आपको मेरा explanation एक परसेंट भी अच्छा लगा होगा ना तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।